डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar जी ने संविधान की एक लाइन भी नहीं लिखी है।
साउथ अफ्रीका के फर्स्ट प्रेसिडेंट और पूरी दुनिया के दिग्गज नेताओं में से एक नेता नेल्सन मंडेला ये कहते हैं कि भारत से अगर कोई चीज़ लेने लायक है तो वो है बाबा साहब Ambedkar के द्वारा लिखा गया भारत का संविधान। कितना गर्व महसूस होता है दोस्तों कि एक दिग्गज नेता, एक बड़ा नेता, एक बड़ा समाज सुधारक हमारे संविधान और हमारे संविधान निर्माता बाबा साहब Ambedkar के बारे में ऐसे वाक्य बोलता है। कितना गर्व महसूस होता है। लेकिन वहीं हमारे ही देश में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो ये कहते फिर रहे हैं कि बाबा साहब Ambedkar ने संविधान में एक लाइन भी नहीं लिखी है। जो वीडियो अभी आपने देखा है वो एमपी के रायसेन से एक स्कूल के प्रिंसिपल का है। इनका नाम है जितेंद्र मिश्रा। इनका मानना है कि बाबा साहब Ambedkar ने संविधान में एक भी लाइन नहीं लिखी है, जबकि आप, आपको हम सबको मालूम है कि बाबा साहब Ambedkar ही हैं जिनकी बदौलत हमारे देश को एक बेहतरीन और विस्तृत संविधान मिल पाया है। आप सभी को पता है कि बाबा साहब Ambedkar को संविधान सभा के द्वारा मसौदा समिति का अध्यक्ष बनाया गया था, यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी का प्रेसिडेंट बनाया गया था। पूरी जिम्मेदारी थी उनके ऊपर संविधान लिखने की। लेकिन वहीं यह शख्स कह रहा है कि बाबा साहब Ambedkar ने एक लाइन भी संविधान में नहीं लिखी है। तो दोस्तों ये कौन लोग हैं जो समय-समय पे फन उठाते रहते हैं, संविधान पे उंगली उठाते रहते हैं, संविधान बदलने की बात करते हैं? ये कौन लोग हैं जो इतनी बुराइयां करते हैं? अगर इनको जानना है तो आपको थोड़ा सा एनालिसिस करना पड़ेगा कि हमसे जो जलने वाले लोग हैं, या आप अपने ऊपर एक एग्जाम्पल सेट करिए कि आपसे जो जलने वाले लोग हैं, जो आपकी बुराई करते हैं, वो क्यों करते हैं? दरअसल वो बुराई इसलिए करते हैं क्योंकि वो आपकी बराबरी नहीं कर सकते हैं। यही कारण है दोस्तों कि बाबा साहब Ambedkar जिस परिस्थिति से निकल करके, जिस समाज से निकल करके आते हैं, वो समाज तिरस्कारित समाज था। उस समाज से निकल करके बाबा साहब Ambedkar ने इतना बड़ा जो है मुकाम हासिल किया, उन्होंने एक बेहतरीन संविधान दिया। ये चीज़ इन लोगों को पचती नहीं है, इससे ये हमेशा जलते रहते हैं। ये बाबा साहब Ambedkar की बराबरी कभी नहीं कर सकते। यही कारण है कि ये बुराई करते रहते हैं, क्योंकि बाबा साहब Ambedkar बहुत महान हस्ती हैं। बाबा साहब Ambedkar की जितनी शिक्षा थी, जितना उनका ज्ञान था, वो अतुलनीय और अकल्पनीय है। बाबा साहब Ambedkar के मात्र एक शोध की बदौलत ही आज हमारे देश में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया खड़ा हुआ है। रिजर्व बैंक की स्थापना बाबा साहब के मात्र एक शोध पत्र पे हुआ है। तो सोच लीजिए बाबा साहब Ambedkar कितनी बड़ी हस्ती थी। हमें अक्सर ये न्यूज़ सुनने को मिलता रहता है दोस्तों कि संविधान को बदल देना चाहिए, संविधान में ये बदलाव कर देना चाहिए। ये कौन लोग हैं, ये कौन लोग हैं जो हमेशा संविधान बदलने की बात करते हैं? दरअसल ये वही लोग हैं जो बाबा साहब Ambedkar से हमेशा जलते आ रहे हैं। ये वही लोग हैं जिनके पूर्वजों में संविधान लिखने का बूता नहीं था, संविधान लिखने की समझ नहीं थी, उनकी औलादें आज कहते हैं कि संविधान को बदल देना चाहिए। तो ऐसे जितेंद्र मिश्रा जैसे कई लोग हैं जो संविधान के ऊपर हमेशा उंगलियां उठाते रहते हैं, लेकिन ये कभी संविधान लिखने वाले की बराबरी नहीं कर सकते हैं। आप लोगों का क्या मानना है, आप लोग क्या सुझाव देना चाहेंगे जितेंद्र मिश्रा को, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।